वीडियो शुरू करने से पहले पहली बात तो मैं सबको thank you कहना चाहता हूँ तहे दिल से। अभी अभी कल आ, कल नहीं परसों दस हज़ार सब्सक्राइबर मेरे पूरे हुए और इसकी मुझे बहुत खुशी इसलिए कि अभी पहले दस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे किए हैं और लोग कंसिस्टेंटली मैसेजेस में या फिर कमेंट में अच्छी अच्छी बातें लिख रहे हैं, बधाई दे रहे हैं या फिर बता रहे हैं कि मैंने कैसा काम किया, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और जनता को मैं thank you इसलिए भी कहना चाहता हूँ कि जो लोग, कुछ लोग ऐसे हैं जो शुरुआत से जुड़े हुए हैं, अभी तक हैं और हमेशा अप्रिशिएट करते रहते हैं। आप अप्रिशिएट भी कर सकते हैं, आप मुझे क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, मैं सब देखता हूँ, सारे कमेंट्स देखता हूँ, सब कुछ सुनता हूँ, सब कुछ समझता हूँ। और इसीलिए मैं एक बात और कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि एक तो आप पहली चीज़ हमेशा बने रहिए, दूसरी चीज़ आपके मन में कभी भी लगे कि मैं अपने रास्ते से भटक रहा हूँ, कुछ गलत बोल रहा हूँ, कुछ गलत कोट कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल मैं चाहता हूँ कि सच्चाई से मुझे लोग कमेंट करें ताकि मुझ में अगर कुछ कमी है तो मैं उसको सुधार सकूँ। अब जो लोग मेरी बातों से नाराज़ हो जाते हैं, कुछ लोग हैं कमेंट करते हैं कि मैं वो एंटी मुस्लिम वाली चीज़, तो उसमें मैं किसी और दिन लाइव आऊँगा, आपके सवाल जवाब ले लूँगा, सामने जवाब दे दूँगा। लेकिन खैर जवाब मैं बहुत दे चुका हूँ, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता है। आपको अगर अपनी एक मानसिकता बना के रखनी है कि मैं हूँ ही ऐसा, तो आप मेरे जवाब से कभी सेटिस्फाई भी नहीं होने वाले। खैर आज बात करेंगे gdp की, और इसलिए थोड़ा देर फॉर्मल
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
कुछ चीज़ों पे क्लैरिटी बहुत ज़रूरी होती है और वही डिस्कस करने आज हम लोग आए हैं। आप लोग भी कमेंट में बताइएगा। पहली चीज़, gdp माइनस में गई, minus twenty three point nine something, चलो माइनस ट्वेंटी फोर कह दें, पॉइंट वन भी बहुत ज़्यादा होता है इतनी बड़ी economy के लिए। और कुछ गलत तो तर्क भी ये दे रहे हैं कि चालीस साल में, आपने सुना होगा चालीस साल में इतना गंदा gdp नहीं गिरा होगा, इतना बड़ा मतलब आपको देखने को नहीं मिलेगा, इतने बड़े नंबर्स नहीं मिलेंगे, इतना नेगेटिव में नहीं गया होगा। तो उन लोगों ने ये क्यों नहीं बताया कि चालीस साल में इतना बड़ा पैंडमिक भी नहीं आया, चालीस साल से कोई कोरोना भी नहीं आया था, चालीस साल में देश में महामारी भी नहीं फैली थी जिस वजह से इतना बड़ा लॉकडाउन करना पड़ा हो। ये भी बता दो। आपको क्या लगता है ये कि इस छः साल का रिज़ल्ट है या फिर सबने ये फेस किया? I think मुझे ये लगता है, और शायद ये बात भी सही है, कि ये जो नंबर्स आए ये उस समय के हैं जब कोरोना पैंडमिक पीक पे था, जब लॉकडाउन था, और ये पूरी दुनिया ने सफ़र किया है। पूरी दुनिया ने अपने कामों को बंद करके रखा और कई देशों की economy माइनस में गई है, वो भी डबल डिजिट में। तो क्या ये मोदी की गलती है?
नहीं, क्रिटिसिज्म बहुत ज़रूरी है एक अच्छे हेल्दी गवर्नमेंट को चलाने के लिए, एक हेल्दी गवर्नेंस के लिए। लेकिन क्रिटिसिज्म के बाद अगर आप सॉल्यूशन पे आते हैं, फॉर एग्जांपल आप क्रिटिसाइज़ करते हैं कि भैया economy इतनी गिरी है, लेकिन आप ये ये करिए तो सही, उसको ठीक करने के लिए आप कर ही नहीं रहे। अगर आप ऐसा बोलेंगे सरकार से तो उसके पास ये नहीं रहेगा कि वो भी आपको पहले क्रिटिसाइज़ नहीं करेगी आपके क्रिटिसिज्म के लिए, वो सोचेगी कि हमें सॉल्यूशन दिया गया है तो शायद उस पर विचार करे। और आप एक बात लॉजिकली सोचिए, जो आदमी ये एम लेके चल रहा है कि India की economy को पाँच ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचाना है, वो आदमी कोई ऐसी पॉलिसी ही नहीं बनाएगा जिससे हम रिवाइव कर पाएँ, या फिर ऐसी पॉलिसीज बनाएगा कि माइनस में चली जाए। थोड़ा लॉजिक लगाइए, अगर किसी को वापस सत्ता में आना है तो वो ऐसे रिजल्ट्स नहीं देगा कि चीज़ें नेगेटिव में चली जाएं, बल्कि देखा जाए तो इस ट्वेंटी ट्वेंटी में नेगेटिव सबसे पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन इस मामले में नेगेटिव तो नेगेटिव ही है। तो अब बात कर लेते हैं सॉल्यूशंस की। अगर सरकारें भी इनिशिएटिव लें, जनता को अपॉर्चुनिटी दें, प्लेटफॉर्म दें, तो एक बहुत बड़ा एक कंबाइंड इनिशिएटिव होगा economy को रिवाइव करने। पहली चीज़ एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में हर सरकारें कहती हैं कि हमने ये दिया, हमने वो दिया, लेकिन आज़ादी के बाद से लेके अब तक अगर देखा, हम लोगों ने अभी तक कोई ऐसा मेजर कदम नहीं उठाया कि ये कभी न्यूज़ आई हो कि किसानों की सुसाइड रुक गई है, थम गई है, नंबर्स रुक गए। नहीं, आज तक सुसाइड्स होते हैं, आज तक उनके यहाँ पैसे की वो तंगी है कि उनका पूरा परिवार कर्जदार है। हम ऐसी क्या सब्सिडी, क्या उनको आ, ऐसी इंसेंटिव्स या फिर ऐसी फैसिलिटी देते हैं कि उनका स्टेटस बढ़ रहा है, वो उन उनके फैमिली का कोई बच्चा निकल रहा तो यही कह रहे हैं कि आप फार्मिंग ही करो। वो उनके बच्चों को वो नहीं भेज रहे फार्मिंग में, वो भेज रहे हैं शहर। वो रिस्क लेके कह रहे हैं कि आप कुछ और बन जाओ, फार्मर ना बनना बेटा, हमारी ज़िंदगी तो नर्क में गई। अगर फार्मर फार्मिंग करना छोड़ देगा इस एग्रीकल्चरल देश में तो खाएंगे कैसे? इसलिए हमारे यहाँ वर्ण सिस्टम था, ब्राह्मण का कुछ और काम था, क्षत्रिय का कुछ और काम था, शूद्र का कुछ और, वैश्य का कुछ और, सबके अपने अपने काम बटे थे, इसलिए economy चलती थी उस वक्त की। आज कास्ट सिस्टम बना हुआ है और हम लोग लड़ते हैं अपने आप से कि हम ऊपर हैं, तुम नीचे हो। तो हमारे एग्रीकल्चर सिस्टम को या तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में आप ले आइए, प्रॉपर ऑर्गेनाइज सेक्टर में, जैसे बाकी सर्विस सेक्टर है या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, और लोगों को वहाँ एम्प्लॉयमेंट मिले, ढंग से काम हो, ढंग की सुविधाएं हों। या तो आप ये करिए, या तो फार्मर्स को कुछ वक्त के लिए आंख बंद करके उनके ऊपर इतना पैसा खर्चा करिए कि सारे कर्ज मुक्त हो जाएं और सारे बिल्कुल आ, जी जान लगा के क्वालिटी की खेती करें आपके सपोर्ट के साथ। आप देख लीजिए, आपके पास पूरी टीम होगी, मैं सरकार की बात कर रहा हूँ और जनता से भी कह रहा हूँ, सरकार की जितनी स्कीम्स आती हैं आप अवेयर रहिए, एक्टिव रहिए, एक दूसरे की मदद करिए और स्कीम को अवेल करके अपना काम करिए। ये यूथ के लिए बहुत ज़रूरी है। जो हमारा गेमिंग सेक्टर था उसके लिए सरकार भी चाह रही है कि उसको बूस्ट मिले। मुकेश अंबानी का भी एक ट्वीट था या न्यूज़ ही कुछ थी, उनका बयान था कि गेमिंग सेक्टर एक बहुत बड़ा सेक्टर बनने वाला है। उन्होंने पता नहीं किस सेक्टर से कंपेयर किया था, शायद मुझे याद नहीं आ रहा, सॉरी। मैं अगर मुझे वो स्क्रीनशॉट मिल गया तो मैं लगा दूंगा, आप देख सकते हैं। तो एक बहुत बड़ा सेक्टर हमारे यहाँ पनप रहा है, बहुत यूट्यूब पे सिर्फ दिखता है या फेसबुक लाइव में। हम लोग कभी-कभी कोई टीम जाती है तो बाहर से एक करोड़ दो करोड़ जीत के आ जाती है। तो क्या अगर वो बाहर का पैसा लेके आ रहे हैं बाहर के इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, तो देश में ही तो खर्चा हो रहा है। तो अगर सरकारें हमें प्लेटफॉर्म देंगी या फिर कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट हमें प्लेटफॉर्म देगा जो हमें रिकग्निशन दे, जो इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करे, जो ट्रेनिंग दे, जो अलग अलग तरीके की फैसिलिटी दे, जिससे बच्चों का माइंड डेवलप हो। क्योंकि आप एक चीज़ समझिए, दुनिया का हर माइंड सिर्फ पढ़ाई, business, खेती के लिए नहीं बनता है। सबके अपने अपने माइंड की अपनी अपनी क्षमता है, उसके हिसाब से काम करेंगे तो कुछ ना कुछ उस फील्ड में बहुत बेहतर कर पाएंगे। और शायद यही कारण है कि जो बच्चे ढंग से पढ़ नहीं सकते, शायद उनका दिमाग किसी और काम में कई गुना ज़्यादा तेज चले। कभी ट्राई करके देखिए। खैर, ये तो मेरा एनालिसिस था, ओपिनियन समझ सकते हैं, सजेशन समझ सकते हैं जनता के लिए भी और सरकार के लिए भी। economy का बुरा हाल है, इसको एक्सेप्ट करना चाहिए, लेकिन एक्सेप्ट करने के साथ साथ इसके सॉल्यूशन पे भी उससे कई गुना ज़्यादा दिमाग ला के काम करना चाहिए। अगर हम सॉल्यूशन पे काम करेंगे तो शायद बेहतर स्थिति पाएंगे, ना कि सिर्फ क्रिटिसाइज़ करते रहेंगे। तो आप जानते हैं कि जो क्रिटिसाइज़ करने वाला ग्रुप है ना, उसने कभी कुछ हासिल नहीं किया। वो सिर्फ एग्जिस्ट इसलिए कर रहा है क्योंकि उसके पास क्रिटिसिज्म के लिए पॉइंट्स आते जा रहे हैं। अगर वो ग्रुप भी अगर दिमाग लाए कि हमारे क्रिटिसिज्म से ना हमारा फ़ायदा हो रहा है ना देश का फ़ायदा हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा, क्रिटिसिज्म करता रहेगा तो शायद सरकारें सिर्फ अपनी तरफ से जो सोच सकती हैं सोच पाएंगी, लेकिन क्या पता उनके क्रिटिसाइज़ करने वालों के पास आइडियाज़ हों, अलग अलग तरीके की पॉलिसीज़ बनाने के आइडियाज़ हों कि आप ये करिए तो ये फ़ायदा होगा, लेकिन वो सिर्फ लिमिटेड सोच रखते हैं। तो मैं चाहता हूँ क्रिटिसिज्म तो करिए ही करिए, सजेशन भी दीजिए और काम भी करिए। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू हैं, आपको क्या लगता है सरकार को किस किस चीज़ पे काम करना चाहिए, आपको क्या लगता है कि आप अपना क्या योगदान दे सकते हैं, कमेंट बताइएगा। मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ। वो जो डिलीट करने वाली बात है कि कमेंट्स गायब हो जाते हैं, तो वो मेरी गलती नहीं है, वो यूट्यूब अपनी पॉलिसी के हिसाब से, रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से खुद कर देता है। तो कमेंट करिएगा, मैं देखूंगा। मैं कोई कमेंट नहीं हटाता हूँ, सारे पढ़ता हूँ, चाहे कोई अप्रिशिएट कर रहा हो या गाली दे रहा हो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो।
Legacies, family, wait and see, look like a panda.
ना शेर बन सको तो share करो, दबा के शेयर करो।